नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं जितेंद्र शुक्ला, आप देख रहे हैं Digital Advice. रात के आठ बज चुके हैं और समय हो गया है CCC online test का। तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग जुड़ जाइए। जो लोग जुड़ चुके हैं वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। साथ ही साथ जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आपको CCC से रिलेटेड जो भी लेटेस्ट अपडेट आएगी, examination date, admit card, result, certificate, जो भी अपडेट आएगा वो अपडेट आपको मिलता रहेगा। साथ ही साथ Digital Advice बहुत ही जल्द लेटेस्ट कोर्सेज लॉन्च करने वाला है, तो उन कोर्सेज की भी जानकारी आपको मिलती रहेगी। नोट्स और पीडीएफ के लिए आप लोग क्या करेंगे, हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लेंगे। नाम क्या है, Digital Advice. यहां पर समय समय पर आपको पीडीएफ और नोट्स मिलते रहेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन और देखते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। MIPS के द्वारा किसकी स्पीड मापी जाती है? A option printer, B option tape drive, C option disk drive, D option processor. Five second का टाइम रहेगा, आप कमेंट या चैट में राइट आंसर दे सकते हैं। गुड, चैट में राइट आंसर आना स्टार्ट हो गया है। जी हाँ बिल्कुल, जो इसका राइट आंसर होगा डी होगा। कुछ स्टूडेंट्स ने राइट आंसर दे दिया है। MIPS के द्वारा किसकी स्पीड मापी जाती है? प्रोसेसर की मापी जाती है। और MIPS stands for millions of instructions per second. मैं रिपीट कर रहा हूं, millions of instructions per second MIPS का फुल फॉर्म होता है। और ये किसकी स्पीड है? प्रोसेसर की। Next question number second, virtual memory को जाना जाता है। A option static RAM, B option dynamic RAM, C option extended RAM, D option none of the above. Five seconds हैं, तब तक मैं आपको वर्चुअल मेमोरी बता देता हूं। वर्चुअल मेमोरी की स्पेस हार्ड डिस्क पर होती है। वर्चुअल मेमोरी की स्पेस हार्ड डिस्क पर होती है, इस पॉइंट को भी याद रखिएगा। और इसका जो राइट आंसर होगा, जी हाँ बिल्कुल, इसका जो राइट आंसर होगा सी होगा, एक्सटेंडेड रैम। ठीक है, जब हमारी रैम की स्टोरेज कम होती है, ठीक है, और कुछ मान लीजिए हमने लार्ज प्रोग्राम चला दिया, तो कुछ पार्ट्स जो रनिंग कर रहा होगा वो रैम पर रहेगा, बचा हुआ पार्ट वर्चुअल मेमोरी में रहेगा। तो virtual memory as a RAM ही काम करती है, इसलिए इसको एक्सटेंडेड रैम कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं? एक्सटेंडेड रैम कह सकते हैं, इसलिए इसका सी ऑप्शन राइट होगा। Next question number third, UTF eight और UTF sixteen किसके उदाहरण हैं? A option file system, B option processor architecture, C option character encoding, D option none of the above. Five seconds हैं। और क्वेश्चंस अच्छे लग रहे हो तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। जी हाँ, थम्स अप कर दो सभी लोग, जितने ज्यादा लाइक्स उतने अच्छे क्वेश्चन। और बिल्कुल इसका जो राइट आंसर होगा ध्यान रखिएगा सी होगा। UTF eight और UTF sixteen character encoding के उदाहरण हैं। मैं रिपीट कर रहा हूं, UTF eight और UTF sixteen character encoding के उदाहरण हैं। अब यहां पर मैं आपको एक छोटा सा होमवर्क दे रहा हूं। UTF का फुल फॉर्म क्या होगा ये गूगल करिएगा और कमेंट में आंसर बताइएगा। यूटीएफ का फुल फॉर्म गूगल करिएगा और कमेंट में राइट आंसर यूटीएफ का फुल फॉर्म बताइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर, इनपुट को आउटपुट में बदलता है। A option memory, B option storage, C option peripherals, D option CPU. Five seconds हैं, तब तक मैं आपको पेरिफेरल शब्द का मतलब बता देता हूं। इनपुट आउटपुट को हम एक साथ कलेक्टिवली पेरिफेरल्स बोल देते हैं, ठीक है। दूसरे शब्दों में कहें, जो कंप्यूटर से डिवाइसेस कनेक्ट होती हैं उनको पेरिफेरल कहते हैं, और कंप्यूटर से कनेक्ट कौन होता है? इनपुट और आउटपुट डिवाइस। तो सिंपली हम कह सकते हैं इनपुट आउटपुट का प्रयोग ना करके सिंपल हम पेरिफेरल का भी प्रयोग कर लेते हैं। और इसका जो राइट आंसर होगा कुछ स्टूडेंट्स ने दे दिया है, बिल्कुल इसका सी नहीं डी होगा, ठीक है। इनपुट को आउटपुट में बदलता है सीपीयू, ध्यान रखिएगा इनपुट हुआ प्रोसेस होगा तभी तो आउटपुट मिलेगा, तो कौन करता है? डी करता है, मतलब सीपीयू करता है, ठीक है। इनपुट को आउटपुट में सीपीयू बदलता है, पॉइंट याद रखिएगा। Next question number five, parallel port का प्रयोग करते हैं। A option monitor, B option keyboard, C option mouse, D option printer. Five seconds है, इजी क्वेश्चन है और बहुत बार ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ भी चुका है। तो जी हाँ, बिल्कुल इसका राइट आंसर होगा, स्टूडेंट्स का राइट आंसर आना स्टार्ट हो गया, डी होगा प्रिंटर। ध्यान रखिएगा पैरेलल पोर्ट का प्रयोग प्रिंटर को कनेक्ट करने के लिए करते हैं। मैं रिपीट कर रहा हूं, पैरेलल पोर्ट का प्रयोग प्रिंटर को कनेक्ट करने के लिए करते हैं, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स, सॉफ्टवेयर के ओल्ड वर्जन को न्यू वर्जन में बदलना क्या कहलाता है? A option replacing, B option installing, C option updating, D option upgrading. Five seconds हैं और इससे मिलता जुलता क्वेश्चन मैं एक ऑनलाइन टेस्ट में दे चुका हूं। गुड, कुछ लोगों का राइट आंसर आना स्टार्ट हो गया है। बिल्कुल जो इसका राइट आंसर होगा डी होगा, अपग्रेडिंग। जब वर्जन चेंज होगा, ध्यान रखना जब भी वर्जन चेंज होगा तो अपग्रेडिंग होगा। ओल्ड वर्जन से न्यू वर्जन में बदल गया मतलब वर्जन चेंज हो गया, तो हमेशा आंसर हमारा अपग्रेड या अपग्रेडिंग ही रहेगा। और यदि वर्जन सेम रहता, कुछ फीचर्स ऐड होते तो आंसर हमारा अपडेटिंग होता, मतलब सी ऑप्शन होता। लेकिन यहां वर्जन चेंज हो रहा है तो हमारा डी ऑप्शन राइट होगा, अपग्रेडिंग याद रखेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन, कंप्यूटर और कीबोर्ड के बीच कम्युनिकेशन कैसा होता है? A option one way, B option simplex, C option half duplex, D option full duplex. Five seconds है। और ऐसे क्वेश्चंस आए हैं, बहुत बार आ चुका है ये क्वेश्चन, ठीक है। हर बार कई बार अलग अलग तरीके से क्वेश्चंस पूछते हैं, क्वेश्चन सेम रहता है, मतलब एक ही रहता है, बस शब्दों का क्या करते हैं, खेल करते हैं, और कई बार स्टूडेंट्स को समझ में नहीं आता है। तो बिल्कुल इसका जो राइट आंसर होगा बी होगा, सिंप्लेक्स होगा। कंप्यूटर और कीबोर्ड के बीच जो कम्युनिकेशन होता है वो सिंप्लेक्स होता है, ठीक है।
वन वे होता है, लेकिन यहां पर वन वे शब्द कभी यूज नहीं होता। वन वे कम्युनिकेशन के लिए हमेशा जो शब्द यूज होता है सिंप्लेक्स होता है, इसलिए राइट आंसर बी होगा। ठीक है, कम्युनिकेशन वन वे ही होता है, लेकिन उसको बोलते क्या है, सिंप्लेक्स। ठीक है, इसलिए ए ऑफ बी ऑप्शन राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट, निम्नलिखित में कौन सा ब्राउजर है? A option Google, B option Yahoo, C option Rediff, D option Chrome. Five seconds है, बढ़िया क्वेश्चन है और ऐसे क्वेश्चंस आते रहते हैं और प्रिपरेशन में जुटे रहिए। ठीक है, सभी को अच्छे ग्रेड के साथ पास होना है तो लगातार तैयारी करते रहिए। ठीक है, गुड। और बिल्कुल कॉन्टिन्यूटी का बहुत फायदा होता है। इसका जो राइट आंसर होगा ये डी होगा, क्रोम। ठीक है, समझिएगा, गूगल और याहू सर्च इंजन है, रेडिफ ईमेल सर्विस देता है। जैसे जीमेल है ना, वैसे ही रेडिफ भी क्या है, ईमेल है। ठीक है, रेडिफ ईमेल के लिए प्रयोग होता है। तो हमारा गूगल क्रोम ही क्या है, ब्राउजर है, इसलिए डी ऑप्शन राइट होगा। काफी सारे स्टूडेंट्स ने राइट आंसर दे दिया था, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। Next question number nine, router network layer पर काम करता है। ए ऑप्शन है ट्रू, बी ऑप्शन है फॉल्स। फाइव सेकंड्स है, इजी है, आ चुका है बहुत बार। गुड, बहुत बढ़िया, चैट में आंसर आना स्टार्ट हो गया है। ए ऑप्शन इसका राइट होगा ट्रू। ध्यान रखिएगा, राउटर नेटवर्क लेयर पर काम करता है। ओएसआई मॉडल की नेटवर्क लेयर पर राउटर काम करता है, ये सेंटेंस क्या है, ट्रू है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टेन, निम्नलिखित में कौन प्रोग्रामिंग लैंग्वेज नहीं है? A option Fortran, B option Pascal, C option COBOL, D option Mac. Five seconds है, इजी है, उम्मीद है सभी लोग राइट आंसर देंगे, सभी स्टूडेंट्स। गुड, तो जी हाँ, बिल्कुल इसका राइट आंसर जो होगा डी होगा, मैक। मैक हमारा एड्रेस है, फिजिकल एड्रेस, ना कि प्रोग्रामिंग लैंग्वेज। फोर्ट्रान, पास्कल और कोबोल क्या है, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, तीनों ही हाई लेवल लैंग्वेज हैं, जबकि मैक हमारा क्या है, एड्रेस है। तो यहाँ पर डी ऑप्शन राइट होगा, क्योंकि यहाँ पर पूछा था कौन सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर इलेवन, वह कौन सी ऑप्टिकल इनपुट डिवाइस है जो पेंसिल या पेन के निशान को कागज से पढ़ लेती है? A option MICR, B option OCR, C option OMR, D option none of the above. Good, easy है। जी हाँ, बिल्कुल इसका जो राइट आंसर होगा सी होगा, ओएमआर। ठीक है, ओएमआर द्वारा पेंसिल या पेन से बनाए गए निशानों को रीड किया जा सकता है और ये कॉम्पिटेटिव एग्जाम में पहले यूज होता था। पहले ओएमआर शीट मिलती थी जहां पर हम लोग अपने आंसर्स को पेन या पेंसिल की मदद से मार्क करते थे, राउंड राउंड। ठीक है, याद होगा सभी को। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, जब आप कंप्यूटर पर किसी डॉक्यूमेंट पर काम कर रहे होते हैं तो डॉक्यूमेंट अस्थायी रूप से कहां पर सुरक्षित हो रहता है? A option hard disk, B option RAM, C option ROM, D option none of the above. Five second में बताइएगा राइट आंसर क्या होगा।
गुड, चैट में राइट आंसर आना स्टार्ट हो गया है। जी हाँ, इजी क्वेश्चन है, बिल्कुल ध्यान रखिएगा। जब भी आप किसी डॉक्यूमेंट पर काम कर रहे होते हैं तो वो रैम पर रहता है। मैं रिपीट कर रहा हूं, जब भी आप किसी डॉक्यूमेंट पर काम कर रहे होते हैं, चाहे वो एक्सेल हो, पावर पॉइंट हो, एमएस वर्ड हो, नोटपैड हो, पेंट हो, इंप्रेस हो, कैलसी हो, राइटर हो, मतलब कोई भी, ठीक है, जब तक आप उस पर काम कर रहे होते हैं तो वो फाइल कहां पर होती है, रैम पर होती है। बी ऑप्शन राइट होगा। Next question number 13, country domain name कितने अक्षर के होते हैं? A option 2, B option 3, C option 4, D option none of the above. 5 seconds है, इजी क्वेश्चन तो है लेकिन आ चुका है, ठीक है, बताइएगा राइट आंसर क्या होगा, इंपॉर्टेंट है। गुड, सभी का राइट आंसर आना स्टार्ट हो गया है। जी हाँ बिल्कुल, जो इसका राइट आंसर होगा ये 2 होगा। कंट्री डोमेन नेम 2 कैरेक्टर्स के होते हैं, dot in, dot JP, dot US, important है, पॉइंट को याद रखिएगा, ठीक है। जैसे इंडिया का डॉट इन, जापान का डॉट जेपी, यूएस का डॉट यूएस, तो ऐसा ही होता है सबका, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 14, सभी वेब पेज की शुरुआत होती है A option S T T P colon forward slash S T T T P S colon forward slash double forward slash है, ठीक है। S T T H S T P colon double forward slash both A and B, 5 seconds हैं, इजी क्वेश्चन है, बताइएगा राइट आंसर क्या होगा। और जिन लोगों ने लाइक नहीं किया लाइक कर देंगे। साथ ही साथ हमारा संकल्प शिक्षा से बदलाव तक, और ये तभी संभव हो पाएगा जब आप लोग ज्यादा से ज्यादा शेयर करेंगे। तो इसलिए जो भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म आप यूज कर रहे हो, फेसबुक, व्हाट्सएप, ट्विटर, सभी लोग शेयर करो, जिससे ज्यादा से ज्यादा स्टूडेंट्स को हेल्प मिल सके। तो इसका जो राइट आंसर होगा बिल्कुल बोथ ए एंड बी होगा, ठीक है, बोथ ए एंड बी इसका राइट आंसर होगा। सभी वेब पेज की शुरुआत होती है या तो एच टी टी पी होगा, एच टी टी पी होगा या एच टी टी पी एस होगा, दोनों में से एक ना एक होगा ही होगा। और एस का मतलब कई बार पूछा है तो ध्यान रखिएगा सिक्योर होता है, एच टी टी पी एस में एस का मतलब सिक्योर होता है। क्लियर है? तो ये थे आज के ऑनलाइन टेस्ट के क्वेश्चंस। मिलते हैं कल रात 8 बजे और 9 बजे नए ऑनलाइन टेस्ट में नए क्वेश्चंस के साथ। प्रिपरेशन करते रहिए। Good bye.